अपनी माँ की सच्चाई पता चलते ही अनुज पहुँचने वाला है गुरुकुल और गुरुकुल पहुँचते ही nakul का कॉलर खींच लेगा अनुज कपाड़िया और पूछेगा कि आखिर क्या है malti devi की सच्चाई। दोस्तों, अनुपमा सीरियल में एक बहुत ही थ्रिलिंग ट्रैक शुरू हो चुका है, जिसमें अनुज की असली माँ का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रैक आने वाला है। malti devi, जिन्हें अनुज की असली माँ फिलहाल समझा जा रहा है, क्या वो असल में अनुज की सगी माँ निकलेंगी या फिर नहीं? सारी ऑडियंस इसी के ऊपर अपनी नजरें गड़ाई बैठी हैं। तो दोस्तों, सीरियल अनुपमा में आने वाले एक बहुत बड़े अपडेट से हम आपको आज रूबरू कराने वाले हैं। तो चलिए बिना वक्त गवाए हमारे आज के इस दिलचस्प वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएँ। जैसे ही अनुज के पास वो फोटो जाएगी जो खुद उसके बचपन की है, तब पहले तो अनुपमा भागती हुई malti devi के पास जाएगी और पूछेगी कि ये तस्वीर किसकी है। malti devi कहेगी कि ये मेरा बेटा है। ये कहकर malti devi फूट फूट कर रोने लगेंगी। जब अनुपमा पूछेंगी कि ये बेटा कहाँ है, कैसा दिखता है, तो malti devi के पास कोई जवाब नहीं होगा। वो रो रो कर पागल हो जाएगी और वो अपनी सुध बुध खो चुकी है। ऐसे में अनुज के पास अब एक ही रास्ता है। अनुज अनुपमा से कहता है कि इन सभी सवालों का जवाब अब सिर्फ nakul दे सकता है। मेरा सर फट रहा है कि ये सब क्या हो रहा है। ये मेरी माँ नहीं हो सकती। मैं नहीं मानता इन्हें अपनी माँ। ज़रूर कोई सच्चाई है। ये malti devi पक्का कोई नया गेम खेल रही है। और अनुज सीधा गुस्से में पागल होकर गुरुकुल चला जाता है और गुरुकुल में nakul से पूछता है कि आखिर ये सब क्या ड्रामा कर रहे हो। malti devi के असली बेटे के बारे में उसे सब सच बताता है। लेकिन दोस्तों, यहाँ पे nakul के ऊपर घमंड चढ़ा हुआ है। nakul पूरे तरीके से अभी इस वक्त अपनी कामयाबी के नशे में है। वो कामयाबी जो nakul ने गुरु माँ से चुराई है। इसीलिए nakul बेइज्जत कर देता है अनुज को और कह देता है, चल निकल malti devi की औलाद। और ये जैसे ही अनुज सुनता है वैसे ही वो वापस आता है और उसका कॉलर पकड़ लेता है। वो थप्पड़ थप्पड़ मारता है और पूछता है कि सच बोल, ये तूने क्या बोला और ये तूने क्यों बोला। तब nakul कहता है कि यही सच्चाई है, मैं जानता हूँ कि तुम ही असली बेटे हो malti devi के। तुम जैसे ही पैदा हुए थे malti devi ने तुम्हें तभी छोड़ दिया था, जिसकी वजह थी उनका ये करियर, उनका ये डांस। उन्हें अपने स्टेज से बहुत प्यार था, इसीलिए तुम्हें छोड़ दिया। लेकिन तुम्हारी किस्मत कितनी अच्छी थी, तुम्हें तो सौतेले माँ बाप भी इतने अमीर मिले कि आज तुम यहाँ खड़े हो। nakul की इन बातों को सुनकर अनुज पूरे तरीके से टूट जाता है। तब अनुपमा आकर उसे संभालती है और हिम्मत देती है। कहानी में आने वाले इस ट्विस्ट को लेकर दोस्तों आप लोग कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।